अलो तो आज के इस वीडियो में हम सब देखने वाले है कि 40 का अपडेट सिधा 400 क्या से हो सकता है इसके पिछे का लॉजिक क्या रहे गया और किस तरीके से ये अपडेट आपको देखने मिलने वाला है हर एक चीज बात कने माले गी 40 रुपे पे अगर कोई चीज परचेस करोगी तो वो 40 रुपे से हो गया या इस अपडेट को बोलते क्या है इससे किस तरह के से आप ले सकते हो इससे एक्च्छल में बोला जाता है Hero & 0 Update तो Hero & 0 Update आपको कहा से मिलता है इसका logic क्या होता है 40 रुपे, सीधा 400 रुपे कैसे हो सकता है कि 40 का 401 इसके अंदर हो सकता है या इसे time लगता है ये होता कैसे है पूरा detail में बात करने वाले है अगर ये होता है तो ये CE side में होता है या ये PE side में होता है इसके पीछे का logic क्या है हर एक चीज़ा भी डिटेल में बात करेंगे उसके साथ में यहाप अगर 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 आपने हमारा free telegram channel जाइन नहीं किया तो यहाप अगर आप जाइन कर सकते हो education and learning purpose के लिए आप अपडेट दिया जाता है आप यहाप पर देख सकते हो बिल्कुल live market में यहाप एक update दिया था जिसने लगबख यहाप पर 300 to 350 points हमें easily यहाप पर capture हो चुके थे तो इसका link आपको वीडियो के description में मिल जाएगा वासे आप इसके अंदर आसाने से joining कर सकते हो अब हम यहाप पर देखने वाले है कि 40 का update सीधा 400 के से हो सकता है और इसके बेचे का logic क्या रहने वाला है हर एक चीज़ का बारे में detail बात करेगे सबसे पहली चीज़ इसके लिए आपको कुछ rules follow करना पड़ता है सबसे पहली बात ये अगर आपको चीए तो आपको चाहिए fast momentum तो fast momentum आपको जिस जगे पे मिलेगी उस जगे से आपको ये 40 का 400 होता हुआ देख सकता है अगर मान लेते हैं कि ये fast momentum नहीं होता तो कि ये 40 का 400 होगा इसका logic क्या रहेगा चलिए वो भी देख लेते हैं अगर हमारे पास ये fast momentum नहीं है अगर हमारे पास का momentum जो slow है तो 40 का 400 होगा या नहीं होगा वो भी देखेंगे अब इसके साथ साथ हमारा बिल्कुल totally free bank nifty option trade का free telegram channel भी है यहाँ पर education and learning purpose के लिए बहुत से चीज़े update कर दिया जाता है यहाँ आप यहाँ पर देख सकते है बिल्कुल daily आपको यहाँ वीडियो update मिलता है अगर आपने इसमें joining नहीं किया तो आप इसके अंदर आके joining जो है work कर सकते हो education and learning purpose के लिए बहुत से update आपको यहाँ पर देखने मिलते रहता है तो चलिए अब यहाँ पर हम देखने वाले है कि 40 का 400 आपको कौन सी जगे से होता हुआ देख सकता है इसके बीचे का logic क्या रहेगा और इससे हम क्या बोलते है इससे बोलते है हम hero and zero तो इतना बात भी आप दियान रखे है hero and zero हम इसे बोलते है अब हम यहाँ पर देखने वाले है कि यह आपको hero zero कौन सी जगे से दिखने मिल सकता है अब यह देखे यह जो momentum है यह काफी fast momentum है यह जो moment आप आप देख सकते हो यहाँ से लेकर कि यहाँ तक यह बहुत fast momentum है अब ऐसी moment अगर आपको यहाँ पर expiry वाले दिन मिल जाती है तो काफी बढ़िया सा profit earning आपका generate हो सकता है अब expiry वाले दिन कब है तो expiry वाले दिन है यहाँ पर कल याने के tomorrow यहाँ पर ही हमारा expiry वाले दिन expiry वाले दिन hero zero के momentum काफी तेज होते रहते है पूरा logic हम देखने वाले है किस तरीके से momentum आपको आते रहते है अब ही अगर आप hero zero लेने की कोशिश करते हैं सबसे पहले तो देख लेते हैं कि hero zero काम कैसे करता है तो मैं इस चार्ट के आपर रख देता हूँ ठीक है अब example के लिए हम consider करते हैं कि हमारे पास कोई चीज है जो हमने 10 रुपे पर पर परचेस कर लिया है और उसने हमें बेज दिया है 100 रुपिस पर अभी अगर 10 रुपिस पर हमें कुछ चेज परचेस करना है अब यह 250 रुपीस अगर आप इसे सेल करोगे यहां पे 100 रुपिस पर आपका profit कितना हो जाएगा आपका profit हो जाएगा 2500 रुपिस का अपका invesment कितना है 250 रुपिस का लेकिन आपका profit कितना है 2500 रूपिस का तो यहाँ पे जो है आपको expiry की दिन काफी बड़ी ऐसा profit earning generate होता हुआ देख सकता है अब इस case में आपको profit ही होगा ऐसी बात होती है तो definitely no इस case में loss भी हो सकता है अब loss कैसे होगा आपका जो investment है जैसे आपका investment है 250 रुपिस का तो loss कितना हो सकता है जादा से जादा only 250 रुपिस का loss होगा आपको लेकिन अगर आप इसे 100 रुपिस पे बेचोगे तो profit कितना हो जाएगा 2500 रुपिस का तो यह आपका जो profit होने वाला है इस case के अंदर वो काफी ज़दा हो रहेगा लेकिन जो loss रहेगा वो only 250 रुपिस का रहेगा अब थोड़ा सा और detail में इसके बारे में जानते है कि exactly यह काम कैसे करता है अब जैसे कि यहाँ पर देखिए यहाँ पर मान लेते हैं आपने एक hero zero purchase कर लिया है CE के side में यानि कि market हैसे उपर निकलने वाला है तो आपने यहाँ पर 10 रुपिस पर कोई चीज purchase किया उसके बांध में यहाँ पर देखे थोड़ा सा यहाँ पर खर लिया याँ से market आपने कितने रुपई पर पर बझाए 10 रुपिस पर तो market क्या हूँ कुआ मार्किट यह से नीचे आया तो जो आपने 10 रुपिस पे purchase किया है उसका value भी नीचे जाएगा वो हो जाएगा 8 रुपिस का ठीक है आपने यहाँ पे hold करके रखा आपको पता था कि market यहाँ से एक उपर जा सकता है या तो फिर आपका analysis कहेता था कि market यहाँ से उपर जाएगा याना कि लगबग आपको यहाँ पे 20-30 points अल्रीडी मिल चुके थे अब क्या आप इसे यहाँ से जो यहाँ तक की जो level से मतलब जो आपको उन्हें 10 रुपिस पे purchase किया है उसका value हो गया 30 रुपिस का तो आपको already कितना रुपिस का profit हो गया है अब इसके साथ 5 टरीके से कौन सी जारी से एक्सपाइः का momentum आपको देखने मिल तो चलिए उसके बारे में बात करते हैं क्वोन से momentum चीए से morema shit चाहिए अब देखिए 5 उन्हाँ इस यह काफी बढ़ी ऐसा momentum काफी तरी से आप इंग्रिस हो सकता है अब इसका बारे में डिटल देखेंगे देखें लाइव मार्केट में जो भी अपडेट्स रहेगा उसका अपडेट आपको यहाप पर मिलेगा हमारे टोटली फ्री टेलिग्राम चैनल में तो सबसे इंपोर्टन बात यह है कि आप यह जो हमारे फ्री टेलिग्राम चैनल है जिसके अंदर 15,800 मेंबर्स जॉइन हो चुके है इसके अंदर आकर के आप पहले तो जॉइनिंग कर लीजिए इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा यहापे भी आपको डेली अपडेट मिलता है क्या हमार एक चीज का अपडेट अपको यहापे देखने मिलता है तो यहाप आकर क्या आप जॉइनिंग कर लीजिए अब यह हम देखेगे कि किस तरीके से आपको यह मोमेंटम मिलेगा अगर आपने यहापे बर्चस कर लिया कि मार्केट यह से नीचे जाएगा 40 रूपिस पर यह से तक वह आ जाएगा fast moment के साथ साथ तो वह 200 हो जाएगा जो आपने फॉटी रूपिस पर पर्चिस किया है वह 200 तक चल जाएगा एक ही जटके के अंदर क्योंकि momentum यहापे fast है अब अगर यह momentum fast नहीं है अगर momentum इस तरीके से यहापे बन रही है slow momentum यहापे बन रही है तो उस case म वापस हो जाएगा 50 50 से यह हो जाएगा वापस 70 70 से वापस यह आ जाएगा नीचे 30 पर तो इस तरीके से मुवमेंट करते करते हैं आपको यह profit डिला सकता है या फिर loss डिला सकता है लेकिन यह वाली जो strategy है इसके अंदर आपको जो loss होगा वह बस आपका investment value रहेगा जैसे कि आप 250 रुपीज invest करते हो तो 250 का loss रहेगा लेकिन इसके अगेंस में जो profit मिलेगा अगर आप कितने पर बेचोगी आपके ऊपर 20 टैंस पर बेच रहेगा फिर 10 टैंस पर अगर 10 टैंस पर बेचोगे तो सीधा profit आपकर 2500 करेगा अब यह डिपेंट करेगा उस दिन के market situation पर क्या उस दिन market का momentum fast है या फिर उस दिन market का momentum slow है तो इसके बारे में लायू market हर एक चीज कहाँ पर क्या होने वाला है उसके बारे में update यहापे आपको मिल जाएगा हमारा totally free telegram channel में तो यहापे आकर कि आप definitely join कर लीजे यह हमारे totally bank nifty option trade का free telegram channel है अगर आपको hero zero का update चीए त आपको देखने में मिल जाएगा कहाँ से किस तर किसे momentum होगी कौन सी जागा हमारे लिए important होगे उसके बारे में लायू market का update हम वहाँ पर करतेगे ओके तो वहाँ पर आपकर करके join आप कर सकते हो अगर आपको हमारे view जानना है hero zero update के लिए तो